हलो फ्रेंट्स नमस्कार बहुत बहुत सागत है आपका मेरे आर्वी किचन में आज हम बनाएंगे बहुत ही साधिस्ट ब्रेड का हलुआ ये हमने एक पैकेट ब्रड ली है और ब्रड के हम छोटे छोटे टुकडे करके रख लेंगे कि सभी ब्रड के हम छोटे टुकडे करके रख लेंगे हमने हमने सभी ब्रड को छोटे टुकडों में करके adequate लिया है अब हम एक कडाही लेंगे और उसे गैस पर चढ़ा देंगे और उसमें दो से तीन चंप लिखी डाल देंगे गी को पिघलने देंगे, घी हमारा गरम हो चुका, यह हमने 5-6 काजू और 5-6 बदाम लिये थे, जिसे हमने टुकडों में काट लिये, सबसे पहले अब हम इन्हें तल कर निकाल लेंगे, हमारे काजू और बदाम ब्राउन हो चुके हैं, अब हम इन्हें निकाल कर रख लेंगे, अब हम उसी घी में अपने ब्रड को डाल कर सुनहरा होने तक भून लेंगे, हम अपने ब्रड को तब तक भूनेंगे, जब तक ये ब्राउन नहीं हो जाते हैं, ब्रड को अच्छे से भूनना इसलिए जरूरी क्योंकि इसमें स्वात बहुत अच्छा आता है, हमारे ब्रड को भूनते हुए पांच मिनट हो गया है, और ये सुनहरे भी हो चुके हैं, अब हम इसमें ब्लूद डाल लेंगे, और इसे गाढ़ा होने तक पका लेंगे, हमने आधा लीटर लूद लिया था, हम इसे अच्छे से गलने तक पका लेंगे, अब हम इसमें एक कटोरी शक कर डाल देंगे, और इसमें अच्छे से मिला देंगे, हमारा ब्रेट का हलुआ बनकर तयार है, वहम इसमें एक चमच इलाइची का कॉर्डर डाल देंगे, और जो काजू बदाव अमने तल कर रखे थे, उसे भी अच्छे ब्लूद लूद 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 इसमें डाल देंगे, और इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे, तैयार है हमारा बहुती साधिस्ट ब्रेट का हलुआप, प्रेंट्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगते हैं तो प्लीज लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करें, थेंक यूद लूद लूद